हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है NiketShah. दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है Advance Excel के ऊपर। दोस्तों आप लोगों को मालूम रहेगा कि Advance Excel की जो शुरुआत हुई थी वो excel से ही हुई थी और excel आपको मालूम है कि कई सारी जगह पे इस्तेमाल होता है। छोटे से छोटे बिजनेस से लेकर बड़े से बिजनेस बिजनेस या इंटरनेट की जो दुनिया है वहाँ पे हर जगह पे आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं स्वरूप से आपको excel का इस्तेमाल देखने मिलता है। तो दोस्तों ये excel की जो शुरुआत हुई थी, पहले हम लोग बेसिक excel की बात करते हैं, फिर Advance Excel की बात करते हैं और फिर आज के टॉपिक की बात करते हैं, ठीक है। तो अगर बेसिक excel की मैं बात करूँ तो ये बहुत ही जूना सॉफ्टवेयर माना जाता है जो कि spreadsheet और डेटाबेस को मैनेजमेंट करने का टूल है। डेटाबेस का मतलब क्या होता है कि अभी रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी में जो भी इस्तेमाल किए जाते हैं, बिजनेस में जो भी यूटिलाइजेशन होता है उसका एक रिकॉर्ड रखना पड़ता है जिसको हम लोग डेटाबेस के नाम से पहचानते हैं। तो वैसे कई मिलियंस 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 रिकॉर्ड्स को हम लोग मेंटेन कर सकते हैं ये excel के ज़रिए। हालांकि जूने excel के अंदर या बेसिक excel की बात करें तो उसमें डेटा है, एनालिटिक्स ऑफ डेटा है, ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा है, फिर कंप्यूटेशन मतलब एनालिसिस कुछ करना है तो उसके लिए जनरली यूज़ करते थे। लेकिन आजकल बेसिक excel से काम हमारा होता नहीं है। इसके लिए हमको ज़रूरत पड़ती है Advance Excel के फंक्शंस की। Advance Excel में कुछ mathematical functions आते हैं, लुकअप्स के बारे में बातचीत होती है, जैसे कि एच lookup हो गया, वी lookup हो गया, टाइम फंक्शंस के बारे में, स्टैटिक्स के लिए, एनालिटिक्स के बारे में, लॉजिस्टिक फंक्शंस के ऊपर होता है, pivot tables, वैसे कई कई सारे टॉपिक्स है जिसका इस्तेमाल किया जाता है Advance Excel में। जैसे हमारे कोर्स की बात कर लो, हमारे कोर्स में लगभग 58 टॉपिक्स है जो कि Advance Excel के ऊपर बेस्ड है। तो ये Advance Excel का फ़ायदा एक तो हमें कई सारे फीचर्स का इस्तेमाल करने का मौका मिलता है, साथ ही साथ अगर उसमें और थोड़ी सी हम लोग अच्छी पढ़ाई करें जिसमें वी बी या ऐसा कुछ इंक्लूड करें तो हमारा जो बेस है उसमें हम लोग इस तरह से हम लोग काबिल कर सकते हैं Advance Excel के अंदर। हम लोग हम लोग हमारे हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं पूरे सॉफ्टवेयर को, यानी कि हमारे बिजनेस के हिसाब से या हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से excel का इस्तेमाल या बिलिंग वाइज डिटेल्स या अकाउंट मैनेजमेंट का काम हम लोग कर सकते हैं। इवन आजकल जो excel इतना सारा चल रहा है कि हम लोग कॉर्पोरेट्स की दुनिया में अगर जाते हैं या कोई भी बी पी ओज़ वगैरह की दुनिया में भी जाएंगे तो वहाँ पे excel का भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, खास करके spreadsheet और Database Management के लिए। इसमें काफ़ी सारे एप्लीकेशन है जो हम लोग एडअप कर सकते हैं, जैसे विजुअल बेसिक है, माइक्रोज है, उसका इस्तेमाल करके हम लोग हमारा कस्टमाइज सॉफ्टवेयर तो बना ही सकते हैं, लेकिन कोडिंग की हम इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसकी खासियत मालूम है क्या है, आप थोड़ी सी ट्रेनिंग ले लो और आपको पूरा detail excel का समझ में आ जाएगा। तो ये बहुत ही आसान है सीखने के लिए और समझने में भी ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। मतलब मेरे हिसाब से तो लगभग एक ही महीने में आप पूरा Advance Excel सीख सकते हो, इतना आसान है सीखना। और इसमें आपकी जो सैलरी जो है वो लगभग चार गुना बढ़ सकती है excel सीखने के कारण। तो आज मेरे साथ में जुड़े हुए होजेफा सर, जो आज हमें बताया कि excel का एक बहुत ही बेसिक और important topic जिसको हम लोग फ्रीजिंग के नाम से पहचानते हैं। लेकिन इसके पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने कई सारे Online Courses चालू कर दिए। Online Courses में Advance Excel है, टैली है, बेसिक है, ऑटोकैड है, मोबाइल रिपेयरिंग, लैपटॉप रिपेयरिंग जैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज जैसे आपको यहाँ पर स्क्रीन में नज़र आ रहे हैं। ये सब कोर्सेज हम लोग ने चालू कर दिए और भी बहुत सारे नए नए कोर्सेज चालू करने वाले हैं। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, PlusPointTraining, जो कि गूगल प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। यदि आप लैपटॉप या कंप्यूटर से सीखना चाहते हो तो W W W dot PlusPointOnline dot com ये वेबसाइट पर विजिट करके आप आसानी से Online Courses सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए जो व्हाट्सअप नंबर यहाँ पे दिख रहा है, इस पर केवल हाई का मुझे मैसेज डाल दीजिए तो मैं आपको सारी जानकारी व्हाट्सअप करवा दूंगा। तो दोस्तों, जैसे कि मैं बता रहा था, आज मेरे साथ में जुड़े हुए होजेफा सर, और होजेफा सर आज हमें फ्रीजिंग के बारे में सिखाने वाले हैं। तो चलिए होजेफा के सर देखते हैं कि वो किस तरह से हमें पूरा डिटेल में फ्रीजिंग के टॉपिक को सिखाते हैं।
हेलो गाइस, मेरा नाम है हुज़ैफ़ा और आज का जो हमारा वीडियो है वो है फ्रीज के ऊपर कि फ्रीज पेन का किस तरीके से यूज़ करना है। एकदम सिंपल यूज़ है इसका। तो अगर जैसे मैं इधर पे लेता हूँ फ्रीज टॉप रो, तो इससे क्या होता है कि आपकी जो टॉप रो रहती है वो फ्रीज़ होती है, ठीक है। ये जो वन रो है हम लोगों की, ये हमेशा क्या रहेगी, फ्रीज़ रहेगी, ठीक है। यहीं से मैं इधर पे अनफ्रीज़ करता हूँ तो क्या होता है, मेरी ये देखो उन्नीस रो आ रही है इधर पे, क्योंकि हम लोगों ने ये वन रो को अनफ्रीज कर दिया। यहाँ पर मैं वापस से बोलता हूँ इधर पे फ्रीज टॉप रो, तो ये देखिए फ्रीज हो गया हम लोगों का, ठीक है। उसके बाद इधर से अनफ्रीज, ओके। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आते हैं, अगर जैसे मान लो मुझे रो नंबर थ्री मुझे क्या करना है, फ्रीज करना है, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर रो नंबर थ्री को टॉप ऑफ दिखाना होगा एकदम टच पे, इस तरीके से। फिर जब मैं इधर से बोलूँगा फ्रीज टॉप रो, तो ये मेरा देखो फ्रीज हो गया, ठीक है, ऐसे, ठीक है, अनफ्रीज। इसी तरीके से कॉलम में भी होता है कि जैसे अभी कॉलम ए मुझे नज़र आ रहा है तो मैंने बोला फ्रीज फर्स्ट कॉलम, तो ये क्या हो जाएगा हम लोगों का, फर्स्ट कॉलम फ्रीज हो जाएगा। लेकिन फिर अगर जैसे मुझे चाहिए कि यहाँ पर बी कॉलम मेरा फ्रीज हो, तो मैं इधर एरो से यहाँ पर स्क्रॉल करता हूँ थोड़ा सा, तो ये मेरा बी कॉलम पे नेम एरिया है, इसको मेरे को फ्रीज करना है, तो यहाँ पे बोलने का फ्रीज फर्स्ट कॉलम, तो ये क्योंकि इस तरीके से नज़र आ रहा है मुझे, तो देखिए उतना एरिया मेरा फ्रीज हो गया, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से हम लोग दोस्तों freeze first column and first row का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इधर पे दोस्तों नेक्स्ट आते हैं हम लोग इधर पे फ्रीज पेन्स। तो फ्रीज पेन्स का दोस्तों कैसे होता है कि जैसे मान लो हम लोगों का ये डेटा है, इतना एरिया यानी इतना एरिया मुझे फ्रीज रखना है, बाकी के एरिया मुझे स्क्रॉल में डालने हैं। तो इधर पे आप इसके अपोजिट डायरेक्शन पे जो भी एरिया आएगा, आपका जो ये कर्सर है इसके अपोजिट डायरेक्शन में ये एरिया आ रहा, तो ये एरिया फ्रीज हो जाएगा। तो इधर पे आपको सिंपल फ्रीज लेना है, फ्रीज पेन्स। तो अब देखिए आप स्क्रॉल हो रहा है इधर पे, तो देखिए उतना एरिया मेरा फ्रीज हो गया है, ठीक है, अनफ्रीज करता हूँ। अब अगर मैं जैसे चाहता हूँ कि इधर से यहाँ से अमाउंट के अपोजिट यानी इतना इतना डेटा मेरा फ्रीज होना चाहिए, ठीक है, और बाकी ये वाला मेरा स्क्रॉल में जाना चाहिए। तो इधर पे कर्सर मैंने रखा तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में मुझे फ्रीज पेन्स डालना है, ठीक है। तो देखिए ये हम लोगों का फ्रीज हो गया। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से दोस्तों हम लोग फ्रीज अनफ्रीज कर सकते हैं और इस तरीके से हम लोग फ्रीज पेन का यूज़ में ले सकते हैं।
आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। दोस्तों आपको Online Courses के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो मेरा, जैसे मैंने बता दिया, मेरा व्हाट्सअप नंबर है ये वाला, इस पर केवल मुझे हाई का मैसेज डालिए। इसके अलावा मुझे आप मेल भी डाल सकते हैं। मेरा mail ID Niket Shah dot plus point at the rate of Gmail dot com है। दोस्तों ये वीडियो अगर पसंद आया तो, तो लाइक और Share करना ना भूलिए। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। थैंक्स।